नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Aracademy में। दोस्तों, आज हम पैथोलॉजी का नेक्स्ट पार्ट लेकर आए हैं, जहां पर पिछला लेक्चर ख़त्म होता है उसके आगे classification of plant disease and control, किस तरह कौन-कौन सी डिजीज़ होती हैं, किससे किससे डिजीज़ होती हैं प्लांट डिजीज़ और उनको कंट्रोल कैसे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो भी चैनल से नए जुड़ रहे हों वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें सभी लोग वीडियो को और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले general principle of plant disease control, क्या-क्या प्रिंसिपल है हमारे प्लांट डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए। अगर हमारे प्लांट में कोई डिजीज़ हो जाती है तो, तो उसे कैसे कंट्रोल करते हैं। तो सबसे पहले प्रिवेंटिव मेजर्स, एक प्रकार से रोकना जिसे प्रिवेंशन कहते हैं, रोकना कि प्लांट डिजीज़ हो ही ना। पहला मेजर्स है हमारा कि डिजीज़ को कैसे हम रोकें कि वो हमारी प्लांट में आ ही ना पाए, खेत में आ ही ना पाए, फील्ड में हो ही ना पाए। तो इसके लिए सबसे पहला अवॉइडेंस ऑफ पैथोजन, क्या करते हैं, पैथोजन से बचाव करते हैं। क्रॉप का या फील्ड का हम पैथोजन से बचाव करते हैं। जिस पैथोजन से डिजीज़ होती है वो हमारे अगर प्ला-, प्लांट्स पर ना आए, हमारे फील्ड पर ना आए, तो उससे क्या होगा कि वो डिजीज़ जो है नहीं होगी। नेक्स्ट है सिलेक्शन ऑफ जियोग्राफिकल एरिया। हम ऐसे जियोग्राफिकल एरिया, एरिया का सिलेक्शन करते हैं जहाँ पर डिजीज़ फ्री एरिया हो, वो वहाँ पर कोई डिजीज़ ना हो, कोई भी डिजीज़ के स्पोर्स ना हो उस लैंड पर, और वहाँ पर कोई भी एपिडेमिक या पेंडेमिक डिजीज़ कोई ना होती हो प्लांट्स पर। तो ऐसे हम जियोग्राफिकल एरिया का सिलेक्शन करते हैं। नेक्स्ट है सिलेक्शन ऑफ फील्ड। तो ये भी वही हुआ कि इस तरह की फील्ड का सिलेक्शन करते हैं जहाँ पैथोजन ना हो, पैथोजन के स्पोर्स ना हो, पैथोजन फ्री फील्ड हो, तो इस तरह की फील्ड का हम सिलेक्शन करते हैं। नेक्स्ट है choice of the time on, time of sowing. तो सोइंग टाइम पर भी बहुत कुछ निर्भर करता है कि कुछ जैसे डिजीज़ होती हैं उनका एक पर्टिकुलर टाइम होता है कि वो मान लीजिए बरसात के सीज़न में होती हैं या उनका कुछ एक पर्टिकुलर टाइम होता है कि उस टाइम पर वो ज़्यादा होती हैं। तो क्या करते हैं हम सोइंग के टाइम को थोड़ा एक्सटेंड कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। जो भी क्रॉप हम लेते हैं उसको थोड़ा आगे बोते हैं, जिस टाइम पर वो डिजीज़ होती है वो उस टाइम पीरियड के बाद हम सोइंग करते हैं। तो इस तरह से हम टाइम को चेंज करके भी प्रिवेंशन कर सकते हैं। नेक्स्ट है डिजीज़ स्केपिंग वैरायटीज। हम ऐसी वैरायटीज को बोएँ जिनमें डिजीज़ होती ही ना हो, डिजीज़ रेजिस्टेंस हो, उनमें रेजिस्टेंस हो डिजीज़ से लड़ने के लिए। तो इस तरह की अगर हम वैरायटी बोएंगे तो उसमें डिजीज़ फिर नहीं होगी। सिलेक्शन ऑफ सीड, हम इस तरह के सिलेक्शन सीड का सिलेक्शन करते हैं जो कि डिजीज़ फ्री हो, आ, अच्छे सर्टिफाइड हो, या तो फिर वो क्या हो, अच्छे से ट्रीटेड हो उस पैथोजन के लिए। तो इस तरह से अच्छे से सीड का हम सिलेक्शन करके हम डिजीज़ से प्रिवेंशन कर सकते हैं। नेक्स्ट है मॉडिफिकेशन ऑफ कल्चरल प्रैक्टिसेस। जो कल्चरल प्रैक्टिसेज होती हैं तो उनको हम थोड़ा मॉडिफाइड करके हम क्या कर सकते हैं, पैथोजन फ्री फील्ड पा सकते हैं। जैसे कि हमने गर्मियों में सॉइल सोलराइजेशन कर दिया, एक बार जुताई कर दी अच्छी गर्मी में तो उससे क्या होते हैं, पैथोजन नष्ट हो जाते हैं। इस तरह की जो कई सारी कल्चरल प्रैक्टिसेज हैं उनको हम क्या करके अपना कर हम फील्ड में प्रिवेंशन कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर पैथोजन के लिए। तो ये तो है हमारा प्रिवेंसिव मेजर। और एक है हमारा exclusion. Exclusion method which prevent a disease from entering into a new area. तो इसमें क्या करते हैं कि मान लीजिए एक एरिया में डिजीज हो गई तो हम उसको कैसे नेक्स्ट एरिया में जाने से बचाएँ, बगल वाली फील्ड में जाने से बचाएँ, या और जो आसपास के हमारी फील्ड हैं उन पर वो डिजीज ना फैले। तो इस तरह से हम उसको क्या कर सकते हैं, एक्सक्लूजन कर सकते हैं। तो ये भी एक हमारा प्रिवेंशन मैटर है। जैसे क्वारंटाइन करना, quarantine inspection and embargo certification, embryo certification. तो इसमें क्या कर सकते हैं कि उस फील्ड को क्वारंटाइन कर देते हैं एक प्रकार से, जिस फील्ड में डिजीज होती है, जिस तरह की कोरोना में क्या करते हैं, जो भी हम, हमें अगर लक्षण दिखाई देते हैं तो उनको क्या करते हैं, क्वारंटाइन करते हैं, कुछ दिनों के लिए अलग रखते हैं। इसी तरह उस फील्ड को एक प्रकार से अलग कर देते हैं कि अगर उस फील्ड में डिजीज है, डिजीज के सिम्टम है, तो वो डिजीज जो है नेक्स्ट एरिया में ना जा पाए, दूसरी फील्ड पर ना जा पाए। तो ये हमारे प्रिवेंटिव मेजर्स हैं। नेक्स्ट है इरेडिकेशन, एक मेजर होता है। नेक्स्ट इरेडिकेशन, इरेडिकेशन में क्या होता है, this measure is taken for the elimination of the pathogen after establishment on the host. तो प्रिवेंशन क्या करते हैं, प्रिवेंशन में इस्टेब्लिश होने से पहले ही पैथोजन को नष्ट कर देते हैं कि इस्टेब्लिश ही ना हो उसके पहले हम नष्ट कर दें, तो वो हमारा कहलाता है प्रिवेंशन। लेकिन इरेडिकेशन में क्या है कि इरेडिकेशन में जब पैथोजन इस्टेब्लिश हो जाता है हमारी फील्ड पर या फिर हमारे प्लांट्स पर, उसके बाद हम उसको क्या करते हैं, नष्ट करते हैं, तो वो हमारा कहलाता है इरेडिकेशन। इट इंक्लूड्स, इसमें इसको किस तरह नष्ट कर नष्ट कर सकते हैं इरेडिकेशन को, क्रॉप रोटेशन से, सैनिटेशन से, elimination of alternate and over wintering host, या फिर elimination of pathogen from the seed tuber etc. तो इस तरह के मेजर्स को हम अपनाकर इरेडिकेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा प्रोटेक्टिव मेजर्स। तो प्रोटेक्टिव में क्या होता है, application of chemical fungicide. Protective measures में हम फंजीसाइड्स का यूज करते हैं। जैसे पहला है हमारा seed treatment by physical method. तो सीड ट्रीटमेंट करते हैं जैसे हम फिजिकल मेथड कौन कौन से हमारा हॉट वाटर ट्रीटमेंट। तो it was developed by Jensen in 1887। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है कि हॉट वाटर ट्रीटमेंट किसने डेवलप किया, तो वो किया था जेनसन ने अठारह सौ सत्तासी में। Provide hot water to seeds about 54 degree Celsius for 10 minute. तो इसमें क्या करते हैं कि जो सीड होता है, सीड को हम कैसे ट्रीट करते हैं कि 10 मिनट के लिए चौवन डिग्री सेल्सियस पर पानी में हम क्या करते हैं, सीड को डुबो कर रखते हैं, तो वो हमारा क्या होता है, ट्रीटेड होता है, उसमें जो भी पैथोजन होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। जैसे loose smut of wheat control by hot water treatment. तो लूज स्मट क्या है, एक प्रकार सीड बॉर्न डिजीज है जो कि सीड से फैलती है। तो अगर सीड को हम ट्रीट कर देते हैं चौवन डिग्री सेल्सियस पर दस मिनट के लिए गर्म पानी में, तो उससे क्या होते हैं कि उसके स्पोर्स जो होते हैं, लूज स्मट के फंगस के स्पोर्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं। और जब क्रॉप उगती है तो उसमें वो फिर डिजीज़ डेवलप नहीं हो पाती है। तो ये हमारा हॉट वाटर ट्रीटमेंट मेथड है और ये फिजिकल मेथड है सीड ट्रीटमेंट का। नेक्स्ट है सोलर एनर्जी ट्रीटमेंट, ये भी फिजिकल मेथड है। तो इसमें क्या करते हैं, to control loose smut of wheat was first develop by Luther and Sutter. ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि solar energy treatment, solar treatment किसने डेवलप कर दिया, किया, लूथर एंड सटर ने। वहीं हॉट वाटर ट्रीटमेंट जेनसन ने। तो कब किया था, 1934 में। In this method seeds are soaked in water for four to five hours and dried in the sun in the month of May June. तो इसमें क्या करते हैं कि सबसे पहले जो भी बीज होता है उसको क्या करते हैं, चार से पाँच घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखते हैं, उसको सोक सोकिंग करते हैं उसकी। फिर उसके बाद जो मई जून की अच्छी गर्मी होती है तो क्या करते हैं, सीमेंटेड फर्श में उस सीड को क्या करते हैं, बिछा देते हैं अच्छी खासी धूप में। तो उससे क्या होता है कि जो उसके स्पोर्स होते हैं, फंगस के स्पोर्स हो गए या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो भी हमारे डिजीज़ को करते हैं उनके जो भी स्पोर्स होते हैं वो क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं। तो ये हमारा सोलर एनर्जी ट्रीटमेंट कहलाता है। This method is use to control loose smut of wheat in barley. तो ये भी बहुत अच्छा कंट्रोल है हमारा किसके लिए, लूज स्मट के लिए बार्ले में। अब है हमारा क्लासिफिकेशन ऑफ plant डिजीज़। तो यहाँ पर बताया गया कि कौन सी डिजीज़ किससे होती हैं और पैथोजन का नाम भी बताया गया। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चार्ट, पूरा का पूरा चार्ट। इससे एक दो क्वेश्चन जरूर आते हैं कि कौन सा डिजीज़ किसके द्वारा होता है। तो सबसे पहले है bacterial disease. Phylum Proteobacteria is the biggest phylum containing the gram negative bacteria. तो जो फाइलम प्रोटोबैक्टीरिया वो सबसे बड़ा बैक्टीरिया का फाइलम है जिसमें क्या है, ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया पाए जाते हैं, जैसे Agrobacterium, Rhizobium, Pseudomonas, Erwinia, Serratia E T C. तो अब चलिए, अब डिजीज है कि कौन डिजीज का नाम है, फिर उसके बाद कॉजल बैक्टीरिया है और फिर उसके बाद वेक्टर है कि किसके द्वारा फैलते हैं। तो ये चार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला। पहला हमारा सिट्रस कैंकर बहुत इंपॉर्टेंट डिजीज है, ये होता है जेंथोमोनास सिट्राई से। नेक्स्ट है ब्लैक रॉट ऑफ क्रूसीफर, तो ये होता है जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रिस से। नेक्स्ट है बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ राइस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये होता है जेंथोमोनास ओराइजी से। ये इनका वेक्टर नहीं दिया हुआ क्योंकि ये वेक्टर से नहीं फैलती हैं, ये स्पोर्स इनके एक प्रकार से हवा से फैलते हैं, किसी इंसेक्ट वगैरह से नहीं फैलते। नेक्स्ट है एंगुलर लीफ स्पॉट या ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन, तो ये होता है जेंथोमोनास मालवेसेरम से। फिर है ग्रीनिंग डिजीज ऑफ सिट्रस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कैंडिडेटस लिबरोबैक्टर, ये जो हमारा इसका जो वेक्टर है वो है साइलिड्स एंड डाइफोर्निया मिली। नेक्स्ट है फायर ब्लाइट ऑफ एप्पल या पियर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जो है इरविनिया एमाइलोवोरा द्वारा होता है। तो ये सब सारे के सारे ये बैक्टीरियल डिजीज का चार्ट है, ये सब किससे होते हैं, बैक्टीरिया, ये जो भी पैथोजन है ये हमारे बैक्टीरिया। नेक्स्ट नेक्स्ट है स्कैब डिजीज ऑफ पोटैटो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये होता है स्ट्रेप्टोमाइसिस स्कैबिस से। नेक्स्ट है red strip of sugar cane, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट डिजीज हैं, ये होता है हमारा स्यूडोमोनास रियूबिनेंस से।
अगला है ratoon stunting disease of sugar cane, ये होता है क्लेवीबैक्टर जाइली से और ये होता है मैकेनिकल ट्रांसमिशन। इसका जो ट्रांसमिशन होता है वेक्टर है मैकेनिकल ट्रांसमिशन। जब हम हैंडलिंग करते हैं शुगर केन की तब वहाँ से फिर इसका ट्रांसमिशन होता है। नेक्स्ट है येलो वाइन ऑफ कुकरबिट्स, तो ये होता है सिरेटा नायरा सेंस से, स्क्वैश बग और मासा ट्रिटिस जो है इसको वेक्टर का काम करते हैं। नेक्स्ट है कॉर्न स्टंट, कॉर्न स्टंट जो होता है स्पाइरोप्लाज्मा कुनकेली से, जो है डालबुलस मैडिस के द्वारा फैलता है। तो ये जो स्पाइरोप्लाज्मा कुनकेली दिया है ये हमारा कैसा है, कोलोनाइजिंग ऑफ बैक्टीरिया। इसमें क्या होती है, कॉलोनी बनती है बैक्टीरिया के, इसके द्वारा फिर ये क्या होता है, संक्रमण करता है या फिर पैथोजन डेवलप होता है, फेस्टिडियस वेस्कुलर। नेक्स्ट जो डिजीज है वो है माइकोप्लाज्मा से होने वाली। तो माइकोप्लाज्मा से कौन कौन सी डिजीज होती हैं, पहला हमारा येलो डॉर्फ डिजीज, तो ये इसका होस्ट प्लांट है हमारा राइस और वेक्टर हमारा G L H, green leaf hopper जिसे कहते हैं नेपोटेटिक्स विरेसेंस। नेक्स्ट है फिल्लोडी, फिल्लोडी डिजीज जो होती है ये इसका होस्ट प्लांट है शीशम या तिल और ये फैलता है लीफ हॉपर के द्वारा, ओरोसिस एल्बिसिनक्टस। नेक्स्ट है लिटिल लीफ, लिटिल लीफ ये होता है ब्रिंजल में। ये सारी सारी डिजीज माइकोप्लाज्मा के द्वारा होती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है ये। तो little of little leaf of brinjal होता है जो माइकोप्लाज्मा से, और ये फैलता है लीफ हॉपर से या सेस्टिटियस फाइसिटिस से। नेक्स्ट है ग्रासी सूट जो है शुगर केन में होता है और एफिड के द्वारा फैलता है। नेक्स्ट है पर्पल टॉप रोल और ये पोटैटो में होता है और लीफ हॉपर से फैलता है। नेक्स्ट है सैंडल स्पाइक डिजीज जो कि कार्डेमोम में होता है और लीफ हॉपर से फैलता है जैसस इंडिकस से। नेक्स्ट है वायरल डिजीज, जो वायरस से डिजीज होती है। नेक्स्ट उनका चार्ट है, डेफिनेशन ऑफ वायरस दिया हुआ है यहाँ पर। Viruses are elementary particle particles that possess some properties of living system. तो ये एलिमेंट्री पार्टिकल्स होते हैं जिसमें कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं किनकी, लिविंग सिस्टम की, such as having a genome, जैसे जीनोम रखते हैं, and being able to adopt a changing environment, और ये क्या जो एनवायरनमेंट चेंजिंग होता है उसको अडॉप्ट करने की क्षमता होती है। तो ये हमारे वायरल वायरस कहलाते हैं। तो अब है हमारा सबसे पहले होस्ट प्लांट दिया हुआ है, फिर वायरल डिजीज की कौन सी डिजीज होती है उस प्लांट में, और फिर उसका वेक्टर। तो सबसे पहले वीट, वीट में होता है एक स्ट्रैक मोजैक, तो वो है वायरल डिजीज है और वो फैलता है एरोफिड माइट से, एसेरिया ट्यूलिपी से। नेक्स्ट है मेज, मेज का मोजैक जो है वो भी वायरस से होता है और वो फैलता है सोरघम बग से, पेरेग्रिनस मैडिस से। नेक्स्ट है राइस, राइस का टुंगरू डिजीज जो है वो भी वायरस से होता है और फैलता है ग्रीन लीफ हॉपर से या नेपोटेटिक्स विरेसेंस से। नेक्स्ट है राइस का ग्रासी स्टंट वायरस और ये फैलता है बीपीएच या नीला पर्वता लूगेन से। ये दोनों इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा डिजीज हैं, इनके वेक्टर पूछे जाते हैं कि टुंगरो डिजीज का वेक्टर कौन है, तो वो है हमारा ग्रीन लीफ हॉपर। वहीं जो राइस का ग्रासी स्टंट है उसका जो वेक्टर है वो है ब्राउन प्लांट हॉपर। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों के दोनों बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और इसमें अक्सर कन्फ्यूजन होता है क्योंकि दोनों के दोनों हॉपर हैं हमारे।
नेक्स्ट है ग्राउंडनट का रोजेट वायरस, ये फैलता है एफिड के द्वारा, एफिस क्रॉसी वोरा के द्वारा। नेक्स्ट ग्राउंडनट का बड नेक्रोसिस, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये फैलता है थ्रिप्स से, फ्रैंकिनेलिया स्कोटेजाई से। नेक्स्ट है पिजन पी, पिजन पी का स्टेलिटी मोजेक और ये फैलता है इरिफिड माइट या एसेरिया कजानी से। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इरिफिड माइट का हमेशा साइंटिफिक नेम पूछा जाता है बहुत ज़्यादा, तो इसका साइंटिफिक नेम है हमारा एसेरिया कजानी से। नेक्स्ट है भिंडी का येलो वेन मोजैक वायरस, ये फैलता है व्हाइट फ्लाई से, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिजीज है ये भिंडी की, कॉटन की, और ये फैलता है व्हाइट फ्लाई या बेमेसिया टबैकी से। नेक्स्ट है टोमेटो का लीफ कर्ल वायरस, ये फैलता है व्हाइट फ्लाई या बेमेसिया टेबेसाई से, ये भी फैलता है। नेक्स्ट चिली का लीफ कर्ल, तो ये देखिए यहाँ पर ये इसलिए इंपॉर्टेंट क्योंकि भिंडी और टोमेटो का जो लीफ कर्ल है वो फैलता है व्हाइट फ्लाई से, बेमेसिया टबैकी से, लेकिन जो चिली का लीफ कर्ल है वो फैलता है थ्रिप्स से, इसलिए ये थोड़ा कुछ डिफरेंट है, इसलिए ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्योंकि लीफ कर्ल ज़्यादातर फैलता है बेमेसिया टबैकी से, लेकिन चिली का लीफ कर्ल जो है वो थ्रिप्स से फैल रहा है, तो इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट है चिली का जो मोजैक वायरस है वो फैलता है व्हाइट फ्लाई से, बेमेसिया टबैकी से। नेक्स्ट पोटैटो का लीफ रोल वायरस, ये एफिड से फैलता है, माइजस पर्सिकी। बनाना का जो बंची टॉप है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये फैलता है बनाना एफिड से। ये सारे एफिड की स्पीसीज भी अलग अलग हैं, इसलिए आपको इनको सबको याद रखना है। ये जो बनाना एफिड है उसका नाम होता है पेंटालोनिया नाइग्रोनरोसा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि बनाना का बंची टॉप का वेक्टर कौन है, तो वो है पेंटालोनिया नाइग्रोनरोसा, और किसके द्वारा होता है, वायरस के द्वारा। नेक्स्ट है सिट्रस का ट्रिस्टिजा, तो वो फैलता है एफिड के द्वारा। ये सिट्रस एफिड है, उसका नाम होता है टॉक्सोप्टेरा ऑरेंटेटा। नेक्स्ट है पपाया का मोजैक वायरस, तो पपाया मोजैक वायरस फैलता है पपाया एफिड से, जिसका नाम है एपिस क्रेसीवोरा। नेक्स्ट है कार्डमम का कट्टी या फूरके फूरके डिजीज, तो ये होता है वायरस से, और ये भी फैलता है हमारा एफिड, कौन से एफिड से, पेंटालोनिया नाइग्रो नरोसा से। नेक्स्ट है कॉटन, कॉटन का लीफ कर्ल जो है वो वाइट फ्लाई से फैलता है, किससे, बेमेसिया टबैकी से। तो आपको इतना याद रखना है लीफ कर्ल के लिए, आपको इतना याद रखना है सारे लीफ कर्ल बेमेसिया टबैकी से जो फैल रहे हैं, बस सिर्फ चिली का जो लीफ कर्ल है वो हमारा फैल रहा है थ्रिप्स से। जो नेक्स्ट डिजीज है काउपी का मोजैक वायरस, वो भी एफिड से फैल रहा है, एफिस क्रासीबोरा से। और मैंगो मालफॉर्मेशन जो है उसमें भी कहीं कहीं वायरस का जो है योगदान होता है हमारा डिजीज़ के लिए, और वो फैलता है बर्ड माइट से, एसेरिया मैंगीफेरा से। तो ये इंपॉर्टेंट डिजीज़ है मैंगो के लिए। तो दोस्तों ये आज की हमारी डिजीज़ और डिजीज़ का क्लासिफिकेशन था कि कौन सी डिजीज़ किससे हो रही है, कौन होस्ट प्लांट है। इस छोटे से लेक्चर में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनना है, जैसे कि होस्ट प्लांट पूछा जा सकता है, आपको साइंटिफिक नाम पूछा जा सकता है, और कौन सी डिजीज़ वायरस से हो रही है, बैक्टीरिया से हो रही है, माइकोप्लाज्मा से हो रही है पूछा जा सकता है, और कौन से वेक्टर हैं। तो ये आपको सब बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, तभी आप ये सारे क्वेश्चन सही कर पाएंगे। और अगर आपको ये याद हो गए तो आपके तीन से चार क्वेश्चन कम से कम एग्जाम में ज़रूर से ज़रूर आएंगे इससे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द लेकर आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।